नमश्कार दोस्तों, स्वागत है हमारा सिफल धाम इटूप चनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला रासी फल के बारे में कि या दिन तुला रासी वालों के लिए केसा रहेगा, किन कीन चीजों से इनको फायदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा, इनके लव लाइप केसी रहेगी, केरियर केसा रहेगा, बिजनेस और बैपार केसा रहेगा और स्वास्त की महतपुन जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका सुबरंग और सुबरंग के क्या है दोस्तों वीडियो के अंतर में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बहतर बना शकी तो दोस्तों आपकी वीरासी तूला है तो इस वीडियो को बिलकुल भी मिशना करें और इसे अंतर तक जड़ूर देखें वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करें के लिए पोजिटिव रहने वाला है दोस्तों मेडिया तथा संपक्त सुत्रों समंदी गत्ति विद्यों में अपना विशेज ध्यान केंदित रखें आपको कोई महत्यपुन सुचना मिल सकती है अनुवी लोगों किशला और मारदस्थन पर भी जरुद्यान दें कुछ राचनात्मक तथा मन मुतावित कारे में संपन विक्तित करने से मन परभूरित रहेगा दोस्तों घर में नमीकरन तथा परिवर्तन समंदी कुछ महत्यपुन योजना बनेगी जो कि परिवार में चली कोई समस्या का भी निवारन होगा वैस्ता के वाज़द कुछ समय अपने रूची पूर्ण कारियों के लिए भी समय निकालें इसे आपको शकून मिलेगा दोस्तों किसी मुश्किल काम को आप मेहनत से पूरा करने की कोशिश करें रुका हुआ पैसा मिल सकता है दोस्तों वैस्ता के वाज़द आप घर पर अपना भरपूर ध्यान देंगे दोस्तों भगवान सनी देव के किरपा से आपको महतवपुन सुचना मिल सकते हैं जिसे आपको और आपके घर परिवार में खुश्य अवरा बतावरन रहेगा दोस्तों पिछले कुछ समय से जो महतवपुन काम आपके रुके हुए थे वो आज भगवान सनी देव के किरपा से पूरे होने वाले हैं जिसे आप और आपके घर अबार में खुश्य अवरा पतावरन रहेगा दोस्तों याँ खुशी के बीच में एक सुपसमाचार भी मिल सकता है जिसे आप अपने केरियर में कई उन्नती और कई तरकियां भी हासिल करेंगे जिसे देख के लोग आपको शाहरना भी करेंगे जोस्तों परिवार के साथ मोज मस्ती भरी क्रिया कलापों में बहतरिन समय वेतित होगा बहुत समिंदी योजना में बहुत निवेश करने के लिए समय अनुकूल है घर की जरुरत समंदी वस्तियों की ओनलाइन खरिदारी करने में खुसी महसूस करेंगे दोस्तों अपने किसी विश्यस पर तिभा को निखा रहें इसे मनवल बढ़ेगा समाजी वा धार्मी क्रिया कलापों में समय वेतित करने से आपको मानसिक शकून और शांती मिलेगी प्रपटी के लेंदेन समंदी कार में सफल रहेंगे आज आपके काम अपने आप बनते जाएंगे इसलिए गंबिर्ता और मेहनत से अपने कारियों पर ध्यान दे परिवारिक कारियों विवस्तित रूप से होते जाएंगे किसी भी तरह का कोई विबाद चल रहा है तो उसे सुलजाने का भी आज उचित समय आ गया है काम की अपक्षा आप अपने व्यक्तिगत तथा रूचित समंदी गत्तिविदियों पर अधिक समय व्यतित करेंगे इससे आपको मानसिक शुकुन और खुशी मिलेगी अपने कामों को योजनावद और डिस्सिप्लिन से अंजाम दे पाएंगे तो उस्तो नेगेटिव में बात करें तो अपने किसी भी कार में जल्दवाजी ना करें सभाब में परिवक्ता लाना जरूरी है जोखीं बरी कार में बिल्कुल भी रूची ना लें अनल नुकसान हो सकता है परिवार जनों तो था समंदियों के साथ समंदों मदूर्ता बनाए रखने के लिए सहन सक्ति की भी जरूरी है किसी नजदी की मित्र अत्वा समंदि की साथ मनमटआप की इस्तिपन सकती है बात चित करती समय अभधर भासा का पर्योग न करें समपर भरोसा रखें किसी गलत सला आपके लिए नुकसान दायक रख सकता है दोस्तों आज हो सके तो पड़सियों के साथ किसी बात को लेकर वाद वाद मन न पढ़ें अनता आपका ही नुकसान हो सकता है इसलिए साफधान रहें दोस्तों और अपने आपको काबू में रखें अपनी उर्जावा चुस्ती बनाए रखें मोसम की वज़े से आलस को अपने उपर हावी न होने दें वना कुछ काम अधूरे रह सकते हैं बच्चों की गतिविदियों तता संगत्ती पर कड़ी नजर रखें समय के अनुसार अपने वहवार में भी परिवर्टन लाना जरूरी है सोपिंग आदी करते समय लापरवाई ना करें वेर्थ की गतिविदियों में खर्चा करने से वज़ट बिगड़ सकता है भाईयों के साथ समय में खटासना आने दें बड़े बुजरों की सलावा मारदसन पर आवश्य अमल करें दोस्तों वहां तथा प्रपटे से समय कोई भी निर्ने लेते समय उचीत सोच विचार आवश्य करें कभी कभी आलस और लापरवय की वज़े से आप कुछ काम टालने का प्रयास कर सकते हैं कोई भी दिक्कत आने पर परिवारी सदस्यों की सलाव अवश्य लें रुपे पैसे के मावल में किसी पर भी विना सोचे समझे विश्वास न करें वरना आप मुश्किल में पल सकते हैं किसी परवारी सदस्य के विवायत जीवन में समस्या आने से तनाब रहेगा इसमें किसी भी यत्रा को टालना उचीत रहेगा दोस्तों व्यवसा में निवेश के लिए समय अनुकुल है ग्रेसिती बहतर बनी हुई है इसमें मार्केटिंग और परमोशन पर अधिक ध्यान देना जरूरी है जोब में चलरी परिशानिया अभी बनी रहेगी ध्यारे रखें आवसी आपको सफलता मिलेंगे व्यवसा हस्तल पर कारपर्णाली और कर्मचारियों के साथ ऊचीत तालमेल बना कर रखना जरूरी है वरत्मान परस्तियों की वज़े से धैर और सेहं से काम लेना होगा नुकृत पैसा लोग अपने काम करने के तरीके में बदलाव लाने की कोशिष करें दोस्तों आपके कारिशेत में वैस्ता बनी रहेगी रन निती बनाकर काम करने की जरुरत है अनुवी वेक्ति का ओचीत मारदर्सन भी मिलेगा नोक्रे में मन्चायक काम की जिम्यदारी मिलने से सुखुन और सांती में सुस करेंगे दोस्तों कमिशन समिन्दी कारे में सफलता मिल सकती है नोक्रे में ओफिसल यात्रा समिन्दी ओडर मिल सकते हैं दोस्तों वेबसाब समंदी में कोई भी पुंजी लगाएंगे और नया काम शुरू करेंगे तो आख मून के काम शुरू करें क्योंकि भागवान शनिदेव का आसिरवाद आपके उपर बना हुआ है आज कोई भी काम शुरू करेंगे तो आपको आवासे सफलता मिलेंगे और नई तरकी नई चमत कारे भी करने लगेंगे। के जरीए कोई महतपुन वेफसाई सोचना मिल सकती है। के जरीए कोई महतपुन वेफसाई सोचना मिल सकती है। तो मोसम का परभाव आपके स्वास्त पर भी पढ़ सकता है। आपके सरी तंदुरिस्त और फिट रहेंगे। दोस्तों सनिवार के दिन अपने घर के पुजास्तल में हनुमान जी के तांतरिक हनुमान यांतर की आस्थापना करने से घर में लक्षमी जी का वासास्थाई राता है। सनिवार के दिन साम के समय हनुमान के सिद्ध मंदिर में जाकर दो दीपक जिसमें एक सर्सों के तेल का और एक दीपक सोधिगी का जलाने से जीवन के सारे कश्ट दूर हो जाते हैं। दोस्तों हनमान जी के दाहने कंदे के सिंदूर का तीलक लगा कर कहीं सुब काम करने जा रहे हैं तो इससे लगा कर जाएं आपके सबे मनुकामनाय पूर्ण हो जाएंगे और बिगडे हुए काम पूरे हो जाएंगे दुस्तों आप बात के लिए अपका भागसाली रंग और भागसाली अंक क्या है दुस्तों आपका भागसाली रंग आश्मानी है और भागसाली अंक एक है दुस्तों भगवान स्तनी देव का आशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जै शनीदेव ज़रूर लिखे हैं और वीडियो को लाइक सेर ज़रूर करें धन्यवाद